है गाइस कि आपके फ़ोन में भी apps ऑटो download और ऑटो अपडेट हो जाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे फ़ोन में यहाँ पर अनवांटेड एप्लीकेशन install हो चुके हैं, डाउनलोड हो गए हैं। यहाँ पर मैं नहीं चाहता हूँ कि ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाए, ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जा रहे हैं। और ऑटोमेटिकली जो ऐप अपडेट होते हैं उनको भी कैसे आप लोग ऑफ कर सकते हो, तो चलिए इस वीडियो में बताता हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके के apps जो है ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जा रहे हैं आपके फोन में। इस प्रॉब्लम को कैसे आप लोग फिक्स कर सकते हो ये बाद में बताऊंगा। प्ले स्टोर को ओपन करके मैं पहले आपको ये बताता हूँ कि ऑटो ऐप अपडेट को किस तरीके से आप टर्न ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो आप लोग प्ले स्टोर में आ जाने के बाद टॉप पर आपको प्रोफाइल शो हो रहा होगा, प्रोफाइल पर टैप करेंगे। प्रोफाइल पर टैप हो जाने के बाद मैनेज apps एंड डिवाइस पे जाऊंगा एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दो नंबर पे अपडेट्स अवेलेबल, यहाँ पर टैप करूंगा। यहाँ पर देख सकते हो मेरे ऐप जो ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं हो रहे, जो आपके फोन में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाते हैं। अब आप लोगों को मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर ऑटो अपडेट को ऑफ कर सकते हो। ओके, उसके लिए आप लोगों को यहाँ से चले जाना है बैक, बैक हो जाएंगे और फिर से प्रोफाइल पे टैप करेंगे। प्रोफाइल पे टैप हो जाने के बाद सेटिंग देख सकते हो, सिंपली नीचे सेटिंग, सेटिंग पे टैप करेंगे। सेटिंग पे टैप हो जाने के बाद यहाँ पर जनरल देख सकते हो, उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा network preference, simply network preference पे टैप करेंगे। नेटवर्क प्रेफरेंस पे टैप हो जाने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो app download preference, app download preference पे टैप करेंगे। यहाँ पर आपको टॉप में टिक मार्क देखेगा ओवर एनी नेटवर्क, आप लोगों को यहाँ पर आस्क मी एवरी टाइम कर देना है। यहाँ पर आस्क मी एवरी टाइम करोगे तो आपको जैसे ऐप install करना हो आपके परमिशन बिना यहाँ पर कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं होने वाला। ओके, ये तो हो गई डाउनलोड की सेटिंग। अब चलिए अपडेट की सेटिंग बताता हूँ। ओके, यहाँ पर ओके पे टैप करूंगा एंड यहाँ पर देख सकते हो आप लोग auto update app, simply tap करूंगा। यहाँ पर देख सकते हो कहीं पर भी आपका टिक हो सकता है। आपको क्या करना है, डोंट ऑटो अपडेट apps पे टिक मार्क लगाना है। जहां पर भी आपका यहाँ पर ऊपर जहां पर भी टिक मार्क होगा आप लोगों को डोंट ऑटो अपडेट पे टिक मार्क कर देना है। ये हो गए ऑटो अपडेट्स ऐप की सेटिंग। ओके, अब चलिए अनवांटेड जो आपके एप्लीकेशंस होते हैं यहाँ पर देख सकते हो, मेरे यहाँ पर देख सकते हो काफी सारे ये अनवांटेड एप्लीकेशन जो है यहाँ पर install हो गए। मैं नहीं चाहता हूँ कि install हो, आखिर ये install हो कहाँ से रहे भाई। इस तरीके की एप्लीकेशन तो प्ले स्टोर से बिल्कुल भी डाउनलोड नहीं होती है। ऑटोमेटिकली प्ले स्टोर से जब भी आप लोग डाउनलोड करते हो, जब भी install करते हो तभी install होती है, ऑटोमेटिक नहीं होती है। अगर ऑटोमेटिक किसी की हो रही है तो वहां पर हमने सेटिंग कर दी पहले वाली। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके की एप्लीकेशन कहाँ से आ रही है। अब यहाँ पर कोई भी आपको ऐसी एप्लीकेशन दिखे जो आपको ऐप install करवा रही है, उस टाइप की apps को जो है डिसेबल कर देना या उसे अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो एक ऐप है ऐप मैनेजर करके, ये जो है कभी-कभी ऑटोमेटिकली install करवा देती है आपको। यहाँ पर देख सकते हो हमें कोई परमिशन दे देते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जो है install हो जाते हैं, परमिशन ना दो तो भी भाई ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाती है। अब यहाँ पर करना क्या है, तो आपको कुछ करना नहीं, यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। लॉन्ग प्रेस करके रखने के बाद आई बटन पे टैप करना है एंड इसे जो है आप लोगों को डिसेबल कर देना है। ओके, अब बहुत सारों को लग रहा होगा कि भाई इसे डिसेबल करना क्यों है, ये तो फोन का एप्लीकेशन है, फोन का है तो भी कुछ नहीं, प्ले स्टोर है आपके पास ऐप इंस्टॉल करने के लिए। ओके, आप प्ले स्टोर से कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो, सॉरी इंस्टॉल कर सकते हो, डाउनलोड करो इंस्टॉल करो, ओके इंस्टॉल कर सकते हो, इसकी ऐप को कोई जरूरत नहीं होती है, तो भी ये दे रखा है। ओके, इसे जो है डिसेबल ही कर दो ताकि आपका ऐप ऑटोमेटिकली डाउनलोड ना हो। यहाँ पर देख सकते हो ये जो है ये बच्चों का खेलने वाले गेम्स है, ये डाउनलोड हो गए, ये हमारे रैम्स यूज कर रहे, या हमारी डेटा को कंज्यूम कर रहे, या हमारी जो है बैटरी को यूज कर रहे। तो भाई इस तरीके की ऐप जो है डाउनलोड ना होनी चाहिए हमारे फोन में। इसलिए जो है आपको यहाँ पर कोई भी ऐसी एप्लीकेशन शो हो रही है जो आपको यहाँ पर ऐप इंस्टॉल करवा रही है, उस एप्लीकेशन को या तो डिसेबल कर दो, फोन का या तो डिसेबल कर दो, अगर इंस्टॉल किया हुआ एप्लीकेशन है तो उसे अनइंस्टॉल कर दो। गाइस इस तरीके से आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। सो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं Aryan rocks मिलता हूँ अगले इस इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गाइस टाटा एंड बाय।